नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों मैं हूं Prashant Mavani. I hope you learning good. आज हम 14 January 2023 यानी कि सैटरडे का लेक्चर जो है वो आज हम देख रहे हैं। आज संडे है क्योंकि कल मकर संक्रांति थी, तो गुजरात में तो इसको काफ़ी you know जोर शोर से सेलिब्रेट किया जाता है और हम भी सुबह जल्दी टेरेस पर चले गए थे, दोपहर लंच ब्रेक लिया और फिर से टेरेस पर, और जब तक अंधेरा नहीं हुआ तब तक हम हमारी काइट्स यानी कि पतंग जो है उसको उड़ा रहे थे। काफ़ी मज़े किए एंड I am sure आपने भी काफ़ी इसको एंजॉय किया होगा। तो चलिए let's move on to important topics of the day. Take a step to regulate deep fakes. The Hindu का ये आर्टिकल है और यहाँ पर डीप फेक्स के बारे में आपको पता होगा, नहीं पता है तो let me first of all ये समझा दूं कि ये डीप फेक्स का मतलब क्या होता है। तो इसमें क्या है कि कंप्यूटर की मदद से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इन सारी चीज़ों की मदद से ऐसे डीप फेक यानी कि वीडियोस बनाए जाते हैं, राइट। तो बहुत सारे ऐसे वीडियोस आए थे, मिस्टर ट्रंप के वीडियोस आए थे, एक टॉम क्रूज का वीडियो काफ़ी फेमस हुआ, राइट। तो इसमें क्या होता है कि एनिमेटेड तरीके से इसको वीडियो को बनाया जाता है और आपको यही लगेगा कि नहीं मिस्टर ट्रंप ही बोल रहे हैं, वही आवाज़, वही कपड़े, राइट, ऐसा ही लगेगा कि नहीं मिस्टर ट्रंप ही बात कर रहे हैं, लेकिन ये फेक होता है, ये ये लेजिट नहीं होता, ये ओरिजिनल नहीं होता है, राइट। तो इसको कहते हैं डीप फेक। और यहां पर बात ये बताई गई है कि take a step to regulate, कि डीप फेक जो है इसको रेगुलेट करना होगा। अगर इसको रेगुलेट नहीं किया तो कितना सारा डैमेज जो है वो डीप फेक की वजह से हो सकता है, इसको हम इमेजिन ही नहीं कर सकते। तो ये जो आर्टिकल है ये लिखा है विवेक देब्रोय साहब ने और आदित्य सिन्हा साहब ने, और दोनों के दोनों राइटर्स जो हैं इस आर्टिकल के वो EACPM यानी कि economic advisory council to prime minister जो हैं तो उनके साथ जुड़े हुए हैं। अब ये आर्टिकल की शुरुआत जो है ये विलियम गोल्डिंग की एक नॉवेल है लॉर्ड ऑफ the flies, उसके उसका एक रेफरेंस के रेफरेंस के साथ ये स्टार्ट होती है और इसमें ये बताया गया है कि एक सिचुएशन होती है और वहाँ पर जो लोग हैं, जो कैरेक्टर्स हैं, वो किसी एक चीज़ में फंस जाते हैं और तब एक कैरेक्टर जो है वो याद दिलाता है कि हम कोई सैवेजेस नहीं हैं, हम ऐसे लोग नहीं हैं जिनके कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस ना हो, जिनका कोई कल्चर ना हो, कोई संस्कार ना हो, हम तो अंग्रेज़ हैं, वो कहता है। और कहते हैं कि हम अंग्रेज़ जो है जो भी चीज़ करते हैं वो बेस्ट तरीके से करते हैं, we have to be, we are best at everything. सारी चीज़ें जो हैं उसको बेस्ट तरीके से करना जो है वो एक इंग्लिश कल्चर का पार्ट है। So we have We have got to do the right things. तो वो फिर रिमाइंड कर, मीन्स याद दिलवाता है वो सारे लोगों को कि हम जो करें वो सही तरीके से हमें करना है, ये हमारे कल्चर का पार्ट है। तो यहाँ पर एक प्रकार से कल्चर जो है वो हमें रेगुलेट करता है। और ये जो विलियम गोल्डिंग की नॉवेल जो है लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज, इसकी ये जो ये पोर्शन जो है इसका, ये प्रसंग जो है इसका, ये गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा लेसन है गवर्नमेंट्स के लिए और रेगुलेटर्स के लिए। और ये यही बात बताता है कि कई बार क्या होता है कि सेल्फ रेगुलेशन जो है, कि सोशल मीडिया को अगर आपने सेल्फ रेगुलेट कर दिया कि सोशल मीडिया के जो ऑनर्स हैं या फिर जो कंपनीज है, फॉर एग्जांपल फेसबुक, ट्विटर, दूसरी जो भी कंपनीज हैं, राइट, तो ये सारी की सारी कंपनीज जो हैं वो खुद अपने आप को रेगुलेट करेगी, वो खुद देखेंगे कि क्या सही है क्या गलत है, राइट, वो खुद डिसाइड करेंगे। तो ये करना जो है ये भी डेंजरस है, और रूल्स एंड रेगुलेशंस ना होना जो है, नो रेगुलेशन जो है, ये भी काफी डिजास्ट्रस साबित हो सकता है। और यहां पर डीप फेक्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो पर्टिकुलरली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है इसको भारत में रेगुलेट करने की आवश्यकता है। ये बहुत बड़ा डैमेज जो है वो हमारे देश को क्रिएट कर सकता है अगर हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट नहीं किया तो। तो यहाँ पर कुछ इंडिविजुअल्स, कुछ कंपनीज, कुछ ऐसे नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं वो ऐसे ऐसे डीप फेक्स बना सकते हैं जिसकी नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो हमारे देश में एक लंबे समय तक रह सकती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इरिपेरेबल डैमेज जो है वो क्रिएट कर दे ये डीप फेक्स। तो that's why we need rules to control, या फिर I would rather use the word regulate deep fakes. Deep fakes जो है ये मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है इसका इस्तेमाल करते हुए कुछ ऐसे ऑडियो विजुअल्स बनाए जाते हैं या फिर कुछ ऐसे वीडियोस क्रिएट किया जा किए जाते हैं जिनका मेन पर्पस जो है वो चीज़ों को मैनिपुलेट करना है, गलत इंफॉर्मेशन स्प्रेड करना है, किसी को डिफेम करना है। ये सारी चीज़ें जो हैं इसका इस्तेमाल डीप फेक्स में काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। डीप फेक वीडियोस जो हैं ये miss information, wrong information, propaganda, ये सारी चीज़ें जो हैं इसके स्प्रेड करने में इसका इस्तेमाल हो रहा है। This is a very dangerous thing. Pornographic material of celebrities, जो हमारी आ, हमारे देश की जो अभिनेत्री हैं, फीमेल एक्टर्स जो हैं, तो उनके पोर्नोग्राफिक डीप फेक्स बनाए जाते हैं। क्या उनका परिवार नहीं है? क्या उनके बच्चे नहीं हैं? उनके रिलेटिव्स, उनके फ्रेंड्स? जस्ट इमेजिन कि कल ये डीप फेक्स का इस्तेमाल जो है वो हमारे परिवार के लोगों के लिए कोई डीप फेक का इस्तेमाल करके वो वो पॉर्न क्लिप में वो डीप फेक ऐड कर दे, हमारी बहन, हमारी गर्लफ्रेंड, हमारी वाइफ, मदर, डॉटर्स, इनका फेस वहाँ पर लगाया जाएगा तो फिर हमें कैसा फील होगा? तो जस्ट इमेजिन कि ये लोगों को किस हद तक, परिवार को किस हद तक डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और फाइनेंशियल फ्रॉड में भी इसका इस्तेमाल होने लगा है। I give you one example. एक यूके की कंपनी है, तो यूके की कंपनी के सीईओ जो हैं, तो उनको जर्मनी जर्मनी में जो उनके मेन बॉस बैठे हैं, तो उनका एक कॉल आया। It's a fake call, it's like a deep fake का इस्तेमाल किया और वॉइस जो है, वॉइस का इस्तेमाल जो है वो डीप फेक से किया, तो जर्मन एक्सेंट और सारी चीज़ें, तो जो सीईओ बैठे थे यूके में, उनको लगा कि उनके बॉस का फ़ोन आया है और फिर उन्होंने बातचीत की, ये सारी चीज़ें हुई और फिर पता है दो लाख बीस हज़ार यूरो ये सीईओ ने ट्रांसफ़र किया और फिर पता चला कि ये तो डीप फेक वाला कॉल था। पैसे ट्रांसफ़र हो गए, फिर कंपनी को पता चला, फिर इनको पता चला कि हमें तो ये डीप फेक के माध्यम से चूना लगाया गया। ताइवान जो है, ताइवान की कैबिनेट ने एक अमेंडमेंट अप्रूव किया है कि वहां पर अगर डीप फेक के वीडियोस किसी ने बनाए, शेयर किए, तो फिर इन वीडियोस और इमेजेस पर एक सख्त कानून जो है वो बनाया गया है। और ताइवान का कहना यह है कि चाइना जो है, चाइना अपने देश में तो डीप फेक्स अलाउ नहीं करता है, लेकिन चाइना डीप फेक्स के माध्यम से ताइवान जो है तो वहाँ पर इलेक्शंस के आउटकम्स को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है और ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो कर रहा है। डीप फेक्स का डीप फेक्स का इस्तेमाल जो है ये एस्पियोनाज यानी कि स्पाई एक्टिविटीज़ में भी किया जा रहा है। और मार्च 2022 में ये हुआ जब ये यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध की शुरुआत हुई, तो एक ऐसा डीप फेक वाला वीडियो आया और इस वीडियो में ये बताया गया कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट जो है वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, तो उन्होंने अपनी आर्मी को ये कहा है कि आप रशियन आर्मी के सामने घुटने टेक दीजिए। और फिर पता चला, फिर यूक्रेन ने बताया और कि ये जो वीडियो सर्कुलेट हो रहा है ये डीप फेक वाला वीडियो है, ऐसा हमने कोई आदेश जो है वो नहीं दिया है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए क्या हमारे देश में पर्याप्त लॉज हैं, ये एक प्रश्न है। सेक्शन 500 है आईपीसी का, जो डिफेमेशन की चीज़ों पर पनिशमेंट प्रोवाइड करता है।
सेक्शन 67 और 67 ए है IT act के, जो सेक्सुअली एक्सप्लिसिट मटेरियल को पब्लिश करने पर पनिशमेंट प्रोवाइड करता है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 जो है, तो इसमें यह कहा गया है कि अगर आप कोई फॉल्स या फिर मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन किसी पॉलिटिकल कैंडिडेट के बारे में अगर रिलीज करते हैं तो फिर आपको सज़ा हो सकती है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं वो डीप फेक को लेकर प्रिसाइज नहीं है, राइट। ये कुछ अलग अलग चीज़ों को हैंडल करने के लिए है, लेकिन डीप फेक को हैंडल करने के लिए you need a proper law, a precise law जो डीप फेक को ही टारगेट करे। और अक्सर हम देखते हैं कि जो नई टेक्नोलॉजीज आ जाती है फिर वो मार्केट में, मीन्स आजकल टेक्नोलॉजी के युग में टेक्नोलॉजी की स्पीड जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इस स्पीड के साथ तालमेल जो है वो लॉ नहीं बैठा पाता और ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है। एक लंबे समय से बहुत सारी बड़ी बड़ी IT companies जो हैं, ये सोशल मीडिया कंपनीज जो हैं, तो उन्होंने लॉज ना होने का काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा उठाया और अब हम लॉज जो है वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये सारी कंपनीज जो है इतनी ताकतवर हो गई कि सरकारों को चैलेंज करने लगी है। तो ये डीप फेक जो है वो आने वाले समय में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन सकता है और यूनियन गवर्नमेंट यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है तो उनको एक अलग से एक लेजिस्लेशन जो है वो इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है ताकि हम इस चीज़ को कंट्रोल कर सके। आतंकवादी संस्थाएं जो हैं वो कुछ ऐसे गलत डीप फेक्स क्रिएट कर सकती है और ये बता सकती है कि भारत की जो मिलिट्री है वो कैसे पूरे स्टूडियो में ही सारी चीज़ें क्रिएट होगी, लेकिन आपको ऐसा लगेगा कि कश्मीर के एरिया में ये सारी चीज़ें हो रही है। तो वो डीप फेक के माध्यम से ऐसा दिखा सकते हैं, ऐसा प्रोजेक्ट कर सकते हैं कि इंडियन आर्मी जो है वो वहाँ पर वहाँ पे रहने वाले जो कश्मीरी लोग हैं उनके साथ कितना अत्याचार कर रही है, पाकिस्तान के खिलाफ क्या क्या गंदी बातें बता रहे हैं एंड थिंग्स लाइक that, और मुसलमानों के बारे में इंडियन आर्मी ये कह रही है, वो कर रही है, और फिर इससे कितने सारे दंगे हो सकते हैं, जस्ट इमेजिन। तो लोगों के पास, सारे लोगों के पास वो कैपेसिटी, वो क्षमता नहीं है कि वो वीडियो देखकर ये बता सके कि ये डीप फेक है या रियल है। तो ऐसी चीज़ों पर रेगुलेट करना जो है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और एक डिजिटल इंडिया बिल जो है, जो प्रपोज्ड एक बिल है, तो इसमें इस इश्यू को हैंडल किया जा सकता है, राइट। और uh, सारी चीज़ें जो हैं वो सेल्फ रेगुलेशन पर ही काम नहीं कर सकती। सेल्फ रेगुलेशन जो है उस पर हम डीप फेक्स को नहीं छोड़ सकते क्योंकि we know the damage that it can create.
बाउंड सुप्रीमेसी, द हिंदू का यह आर्टिकल है। अब ये आर्टिकल जो है supremacy, this one is about जो हमने इससे पहले बात की थी ना, फ्राइडे को हमने बात की थी कि जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं तो उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में एक एक अपना पॉइंट दिया और कहा कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो सुप्रीम कोर्ट ने बताया है तो ये पार्लियामेंट की जो अथॉरिटी है तो इस अथॉरिटी को डिस्टर्ब करता है, इसको लिमिटेड कर देता है, ऐसा हमारे वाइस प्रेसिडेंट धनखड़ साहब ने यह कहा था। आर्टिकल 13 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो क्या कहता है? Laws inconsistent with or in derogation of fundamental rights are void. Article 13 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, बेसिकली दो चीजें हैं। नंबर वन ये है आर्टिकल 13, वो ये कहता है कि अगर कोई ऐसा कानून जो हमारे फंडामेंटल राइट्स को छीन लेता है या फिर उस पर इंपैक्ट क्रिएट करता है तो ये वॉइड हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ही ये कानून जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। और कैसे रिजेक्ट होगा, ये इस पर होगा जुडिशियल रिव्यू, यानी कि ये कानून जो है, नया कानून बनाया जिससे फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो डेरोगेट हो रहे हैं, तो फिर इस पर कोर्ट जो है वो एक स्टैंड ले सकती है और कोर्ट ऐसे लॉज को रिजेक्ट कर सकती है। ठीक है, दूसरी जो चीज है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने केस में, जिसके बारे में हमने बात की थी, तो ये जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने दिया, और इसमें ऐसा है कि अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कोई बेसिक फीचर, ये यहां पर लिखा ही है बेसिक स्ट्रक्चर, अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो बेसिक स्ट्रक्चर दिया गया है तो इस बेसिक स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करने वाला अगर कोई लॉ पार्लियामेंट के द्वारा क्रिएट किया जाता है तो इसको भी रिजेक्ट किया जा सकता है, इसको भी रिजेक्ट करना ही पड़ेगा और ये होगा भी। तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ साहब हैं, तो उन्होंने ये बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो है इस पर प्रश्न उठाया कि एक लैंडमार्क जो केशवानंद भारती केस था 1973 का, तो उन्होंने ये बताया कि ये बराबर नहीं है। उन्होंने कहा कि जैसे मैंने आपको बताया तो not going into it again, और उनके हिसाब से ये है कि उनके धनखड़ साहब के हिसाब से ये चीज़ है कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो है तो इसने पार्लियामेंट की जो सॉवरेनिटी है, पार्लियामेंट की जो स्वतंत्रता है, इसको कहीं ना कहीं लिमिटेड कर दिया है, ऐसा उनका कहना है। The idea that the basic structure doctrine undermines parliamentary sovereignty is simply wrong. अब इस आर्टिकल में यह कहा गया है और इससे पहले भी हमने ये देखा था कि ये मानना कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो है वो पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी को ख़त्म कर देता है या फिर उसको लिमिटेड कर देता है, ये गलत चीज़ है, क्योंकि पार्लियामेंट में अगर ऐसा हो जाए कि लेट्स से कोई ऐसी पार्टी आ जाए जो हमारे फंडामेंटल राइट्स को हमसे छीन ले, हमारे स्ट्रक्चर को पूरा डिस्ट्रॉय कर दे, कॉन्स्टिट्यूशन का जो स्ट्रक्चर है बेसिक स्ट्रक्चर उसको डिस्ट्रॉय करके सारे पावर्स अपने पास ले ले, तो उस टाइम पर कौन हमें प्रोटेक्ट करेगा? तो कॉन्स्टिट्यूशन जब बनाया गया तो उसमें चेक्स एंड बैलेंस ऐसे क्रिएट किए गए कि कोई भी जो है, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे जुडिशियरी हो, चाहे एग्जीक्यूटिव्स हैं, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्ट्रॉय ना कर दे, हमारे देश को डिस्ट्रॉय ना हो, हमारा देश जो है ये डिस्ट्रॉय ना हो जाए। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस प्रकार की चीज़ें जो हैं वो उसका बेसिक स्ट्रक्चर और फंडामेंटल राइट्स इस, इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है ताकि पार्लियामेंट्री मेजोरिटी हो जाए तो इसका मिसयूज ना हो। The main purpose of the doctrine is to ensure that some fundamental features of the Constitution are not legislated out of existence. ये इसका डॉक्ट्रिन का मेन पर्पस ही यही है कि कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे फंडामेंटल फीचर्स जो हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, तो उसको लॉ के माध्यम से या फिर पार्लियामेंट में कोई बिल पास करके उनको ख़त्म ना किया जाए। इसीलिए ये डॉक्ट्रिन जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हैं उसको प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है आर्टिकल 13 एज वेल एज ये basic structure doctrine. I hope things are clear. अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग uh, विषय पर हम डिस्कशन करेंगे। ये आर्टिकल जो है वो लिखा है चेतन भगत ने, जो हमारे देश के एक बहुत ही फेमस राइटर हैं। अनफॉर्चुनेटली आज तक चेतन भगत की कोई किताब जो है वो मैंने नहीं पढ़ी है, लेकिन मैंने उनके द्वारा लिखे गए आर्टिकल्स, खास करके टाइम्स ऑफ इंडिया में वो आर्टिकल्स लिखते हैं, तो ये आर्टिकल्स मैंने काफ़ी सारे पढ़े हैं। और सबसे पहले जब मैंने आर्टिकल पढ़ा चेतन भगत का तो मैं काफ़ी इम्प्रेस हो गया कि उन्होंने, उनकी सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि वो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखते हैं, कोई ऐसे कॉम्प्लेक्स शशि थरूर जो शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे डिफिकल्ट शब्दों का इस्तेमाल जो है वो नहीं करते हैं। मीन्स शशि थरूर साहब जो हैं वो भी काफ़ी इंटेलिजेंट और नॉलेजेबल व्यक्ति हैं, तो ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि वो आ, कोई गलत काम कर रहे हैं। What I am saying is के पर्सनली मुझे आ, जो बहुत ही अच्छी चीज़ लगती है किसी राइटर की वो ये हो, होती है कि वो सिंपल शब्दों का इस्तेमाल करके कॉम्प्लेक्स चीज़ों को समझा दे। तो I find it quite interesting, मुझे बहुत ही पसंद रहता है। तो चेतन भगत साहब में वो क्वालिटी, उनके आर्टिकल्स में वो क्वालिटी जो है वो मुझे देखने को मिली। तो I thought let me tell you about this thing. Okay, stop, cancel your hill holiday, Times of India का ये आर्टिकल है। वो क्या कहते हैं कि स्टॉप, रुक जाइए। अगर आप हिल स्टेशन में घूमने के लिए जाने वाले हैं, पिकनिक पर जाने वाले हैं, वेकेशन पर जाने वाले हैं, तो मत जाइए, रुक जाइए। You should go to the hills and write. बहुत सारे लोग चेतन भगत साहब को यह कहते हैं कि आप क्यों ना कोई हिल स्टेशन पर चले जाइए, वहाँ पर किसी कॉटेज में रहिए, you know, लिखिए, वहाँ पर आपको फ्रेश आइडियाज़ आएंगे, वहाँ की एनर्जी आपको मिलेगी। और ये आजकल बहुत ऐसा ट्रेंड भी हो चुका है। पहले से भी ये ट्रेंड था, लोग जो है वो समंदर के किनारे राइटर्स चले जाते थे। I think रॉबिन शर्मा, उनका एक वीडियो देखा था मैंने आज से कुछ पाँच छः साल पहले। वही रॉबिन शर्मा जिन्होंने the monk who sold Ferrari, the five AM club जैसी किताबें लिखी हैं। तो उनकी फाइव एम क्लब जो है वो मैंने पढ़ी है, काफ़ी बार पढ़ी है, कम से कम दस बार तो मैंने पढ़ी होगी वो किताब। तो उनका जो वीडियो था रॉबिन शर्मा का, तो उस वीडियो में वो कहते हैं कि उन्होंने बताया था कि वो मॉरिशस गए थे और वहाँ पर वो क्यों गए, उनको राइटिंग का वो मिला, you know वो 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 क्रिएटिविटी जो है वो अनलॉक हुई उनकी वहाँ पर। तो I am sure आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि आप वहाँ चले जाइए और आपका मज़ा आएगा, एक चेंज मिलेगा आपको, थिंग्स लाइक that. और हम फिल्मों में भी देखते हैं कि कोई बीमार हो गया तो डॉक्टर कहते हैं कि क्यों ना आप कुछ दिनों की छुट्टी पर चले जाइए <laughs> और फिर वो वहाँ पर गाने वाने होते हैं, थिंग्स लाइक that. ओके, लेकिन चेतन भगत साहब जो हैं वो बहुत ही ब्लंटली हकीकत कहते हैं कि there are no pretty hill station in India anymore. मैं 2014 में अपने परिवार के साथ हॉलीडे पर गया था। हम राजस्थान गए और राजस्थान के बहुत सारे अलग अलग लोकेशंस पर हम गए और उनमें से एक था कुंभलगढ़। जब 2014 में हम कुंभलगढ़ गए, अभी हम फैमिली के साथ, you know I was on vacation, तो हम गोवा गए थे। तो गोवा के बारे में मैंने आपको बताया था, बट कुंभलगढ़ के बारे में मैं आपको बता दूं, जब 2014 में हम कुंभलगढ़ गए तो कुंभलगढ़ एक बहुत ही क्वाइट प्लेस थी। वहाँ पर कुछ ही रिजॉर्ट्स थे, कुछ रिजॉर्ट्स थे, और जहाँ पर हम गए तो that was a fresh brand new resort. और उन्होंने अभी जस्ट अभी कुछ अपने नए कमरे जो हैं वो बनाए थे, तो we were the first guest. तो कुंभलगढ़ जो है वो आज भी हमें याद है कि बहुत ही खूबसूरत जगह थी, बहुत मज़ा आया वहाँ पर। उसके बाद मेरे कुछ दोस्त जो हैं, मैंने भी रेकमेंड किया दोस्तों को, लोग मुझे मीन्स माउंट आबू जो है वो काफ़ी फेमस है गुजरात में, लोग जो है वो राजस्थान राजस्थान में है ये माउंट आबू, लेकिन ख़ास करके राजकोट के आसपास के लोग जो हैं वो माउंट आबू जाते हैं वेकेशन के लिए। तो मेरे कुछ दोस्त जो है वो प्लान कर रहे थे कि let's go to Mount Abu and things like that. तो मैंने कहा कि मैं तो नहीं जाने वाला हूँ, लेकिन मैंने कहा कि आप जो है वो माउंट आबू नहीं, आप कुंभलगढ़ जाइए, क्योंकि जब मैं 2015 या 16 में गया था माउंट आबू, तो 2014 वाला जो माउंट आबू था उससे और ज़्यादा ख़राब हो गया था माउंट आबू 2015-16 में। और फिर जब मेरे दोस्त कुंभलगढ़ गए कुछ दो तीन साल पहले, लॉकडाउन के पहले गए थे, तो उन्होंने जो मुझे तस्वीर दिखाई तो मैं कुंभलगढ़ को देख के थोड़ा शौक हो गया। मैंने कहा कि ये कितने सारी होटल्स और कितने वो जो क्वाइट प्लेस थी वो क्वाइट प्लेस रही ही नहीं, डिस्ट्रक्शन हो गया पूरा, इतनी सारी होटल्स। क्योंकि जब टूरिस्ट आने लगे तो किसी ने और पैसे इन्वेस्ट किए। गोवा के साथ भी यही हुआ है, गोवा के बारे में मैंने आपको बताया था। एंड हमारे लगभग सारे हिल स्टेशंस की यही कहानी है। मैंने किसी यूट्यूब चैनल पर लद्दाख का भी एक एग्जाम्पल देखा था कि उस वीडियो चैनल उस वीडियो में उन्होंने बताया था कि लद्दाख की अच्छी अच्छी चीज़ें जो हैं वो लोग दिखाते हैं। लोग अपनी फॉर्च्यूनर, एंडेवर और थार लेकर लद्दाख जाते हैं, अपने दोस्तों के साथ जाते हैं, you know via road Ladakh जाते हैं, वो एक फैशन बन चुकी है। लेकिन हमें सिर्फ ब्यूटीफुल जो रास्ते हैं, पहाड़ हैं, वही दिखाई देते हैं। रियल अगर पहाड़ों के नीचे आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि प्लास्टिक की पूरी नदियां बन चुकी है वहां पर। ये सिटी का जो पूरा हमारा कचरा है वो लेकर हम वहां पर जाते हैं, बिस्किट और वेफर्स और न जाने क्या क्या चीज़ों के पैकेट्स लेकर जाते हैं और फिर वही पैकेट्स जो हैं वो वहां पर फेंक कर आते हैं और ये नेचुरल चीज़ें जो है वो डिस्ट्रॉय हो हो जाती हैं। मैं एक और एग्जांपल यहाँ पर देना चाहूँगा जो मेरे जीवन के साथ जुड़े हुए हैं। हमारे गुजरात में जूनागढ़ काफ़ी फेमस है एंड I am sure आपने जूनागढ़ की थोड़ी बहुत हिस्ट्री भी पढ़ी होगी। जूनागढ़ में है गिरनार माउंटेन, राइट, और ये गिरनार जो है वहाँ पर ऊपर बहुत ऊपर मंदिर है। तो जब मैं हम छोटे थे, when I was in seventh standard, right, मैं जब सेवेंथ स्टैंडर्ड में था तो उस टाइम पर हमारी जो सोसाइटी थी, हमारी जो जहाँ पर मैं रहता था एक टाउन में, तो हम पूरी गैंग हमारी, राइट, दोस्त सब, हम सेवेंथ एट्थ में थे और फिर हमारे साथ हमारे दो तीन लीडर्स थे उस टाइम पर जो ट्वेल्थ में थे, तो ऐसे जो हमसे बड़े थे हमारे दोस्त, राइट, हमारी सोसाइटी में रहते थे, तो उनके सुपरविजन में हम गए थे गिरनार। उस टाइम पर ये काफ़ी सेफ थी जगह। तो जब वहाँ पर गए तो it was very green and everything. फिर उसके बाद जब मैं गिरनार गया तो मैंने देखा कि अगेन you know ये प्लास्टिक हर जगह पर, कचरा हर जगह पर, सारी चीज़ें। और अब तो वहाँ पर रोप वे हो चुका है, तो अब तो ये चीज़ें और ज़्यादा हो गई होगी। रोप वे वाला एरिया जो है वो थोड़ा खूबसूरत होगा, लेकिन पहाड़ के इर्द गिर्द देखेंगे तो वहाँ पर तो कचरा ही कचरा होगा, I am sure. अब हमारे जो हिल्स हैं वो ट्रैफिक जाम फिल्ड हो चुके हैं, यहाँ वहाँ हर जगह पर। अब सारे लोगों के पास you know SUVs आ चुकी हैं, फोर बाई फोर आ चुकी हैं, रेयर व्हील ड्राइव कार्स आ चुकी हैं, तो लोग अब अपनी कार में ही जाते हैं वहाँ पर। एम्प्टी चिप्स एंड बिस्किट्स के पैकेट। दूसरी चीज़, हमारे जो टूरिस्ट डेस्टिनेशंस होती हैं वहाँ पर फेक चीज़ें चीज़ों को बेचने का जो एक ट्रेंड है, हमें जेन्युइनली इस चीज़ को बंद करना चाहिए। सस्ती फेक चीज़ है, इसकी वजह से हमारे देश की छवि भी खराब होती है। जब फॉरेन के टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं और वो जब पश्मीना के नाम पर उनको पश्मीना शॉल्स कहकर उनको फेक चीज़ें बेची जाती है, फिर उनको पता है कितनी नफरत हो जाती है, वो पूरे देश में कभी नहीं आएंगे।
वो एक सौ रुपये, दो सौ रुपये, हज़ार रुपये की वजह से हम हमारे देश की इज्जत जो है वो गंवा रहे हैं। और चाइना मेड ब्लूटूथ ईयरफोन्स, ये सारी चीज़ें you know tourist destination पर ये हमें देखने को मिलती हैं। Indian hill stations are frankly no place to visit. अब ऐसी चीज़ें हो चुकी है, ऐसी हमने कर दी हैं, इनको इतना डिस्ट्रॉय कर दिया है कि अब लोग ये कहते हैं कि वहां पर मत जाइए। लास्ट ईयर ही हमने देखा था कि जो कहाँ की यात्रा थी, अमरनाथ की यात्रा थी, तो वहां पर कितने सारे लोग जो हैं वो गुम हो गए थे। और ये जो इंस्टाग्राम पर जो सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर्स हैं जो लिखते हैं my soul belongs to the hills, right, अच्छी अच्छी तस्वीरें दिखाते हैं, पता है क्या होता है रियलिटी क्या? क्योंकि मैं थोड़ा बहुत इस चीज़ों से मुझे थोड़ा एक्सपीरियंस है कि कैमरा होता है, कैमरा के सामने फिर जो बैकग्राउंड होता है उसको अच्छा किया जाता है, नीचे वीचे कोई कचरा है तो उसको उठाकर फिर साइड में रख दिया टेम्पररी, तो उतना जो एरिया आपको दिखाया जाता है वो काफ़ी क्लीन दिखाया जाता है। उसके बाद जैसे हैं वैसे ही जो कैमरा के पीछे आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितना कचरा यहाँ वहाँ है। तो ऐसे इन्फ्लुएंसर्स जो होते हैं जो आपको दिखाते हैं ये वो mountain is my soul and this and that, तो उनकी तस्वीरें देखकर अपनी बैकपैक्स करके मत जाइए, राइट। हमें हमारे जो पहाड़ हैं उनको बचाने की ज़रूरत है। मदर नेचर जो है तो उन्होंने इतने सारे पहाड़ हमें दिए हैं। हम जब छोटे बच्चे थे तब भी हम पढ़ते थे ना कि हिमालयन माउंटेन्स जो है वो हमारे देश की रक्षा करते हैं, फिजिकली भी रक्षा करते हैं और वेदर वाइज भी हमारी काफ़ी मदद करते हैं। और हमारे हिल टाउन्स जो हैं इनको हम बर्बाद कर रहे हैं। ये जोशी मठ वाला केस जो है इसके ऊपर से ही इस आर्टिकल को लिखा गया है। और hotels, shops, travel agencies, cars, right, ये सारी चीज़ें जो है मीन्स ये पैसे और टूरिज्म का टैग लगाया जाता है, लेकिन किस कॉस्ट पर? ये क्या पेड़ों को काटना जो है मीन्स अपने रिजॉर्ट्स बनाने के लिए हम पेड़ों को काटते हैं, तो क्या ये सही है? कितना नेचर का डिस्ट्रक्शन होता है। फिर लोग कहते हैं जॉब्स के लिए, इकोनॉमी के लिए, means we need to be sustainable. अब फिर आप कोई कहेंगे कि दुनिया भर के लोग जो हैं वो चाइना के लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो मीन्स लाखों लोग आएंगे जो वहाँ के बिलियनर्स है, मिलियनर्स है, अगर उनको टाइगर हंट करने का शौक है, उनको शिकार करने का शौक है और उनसे हमें बहुत सारे पैसे मिलेंगे, तो क्या हम हमारे जंगलों में उनको परमिशन दे देंगे जाने के लिए? तो यहाँ पर तो हमारा पूरा माउंटेन जो है इसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं हम। एक टाइगर इतना इंपॉर्टेंट है तो जो टाइगर या फिर जो टाइगर जैसे दूसरे एनिमल्स और पूरी इकोसिस्टम जो माउंटेन के साथ जुड़ी हुई है उसको ही हम डिस्ट्रॉय कर देंगे। It's like आप जो एक पेड़ है उसके जो रूट्स हैं उस पर किसी को एसिड डालने की परमिशन दे रहे हैं।
तो क्या आपके फ्रूट्स और आपके जो पत्ते हैं या फिर आपके जो फ्लावर्स हैं वो कभी बच पाएंगे? नहीं बच पाएंगे। तो माउंटेन्स आर द रूट्स, तो इनको हम ऐसे जॉब के नाम पर, इकोनॉमी के नाम पर डिस्ट्रॉय होने नहीं दे सकते। और हमारे देश में बहुत सारे ऐसे hill stations, for example McLeodganj, right, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, दार्जिलिंग, मैक्लोडगंज, तो ये सारे ब्रिटिश एरा के समय पर बनाए गए हिल स्टेशंस हैं। ब्रिटिश के पास उस समय पर उतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, फिर भी उन्होंने खूबसूरत ऐसे हिल स्टेशंस बनाए। तो आज हमें कम से कम 50 से भी ज़्यादा हमारे देश में हिल स्टेशंस ऐसे चाहिए जो आज के ज़माने के हो, राइट, कनेक्टेड हो, इंफ्रास्ट्रक्चर वाले हो, ताकि ट्रैफिक जो है वो थोड़ा डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और यहाँ पर हम भूटान के लोग जो करते हैं वैसा करते हैं। भूटान के लोगों को भी जॉब्स और पैसों की ज़रूरत है, लेकिन अगर कोई फॉरेनर आता है तो उनके ऊपर एक फ़ी चार्ज की जाती है और ये पैसों का इस्तेमाल जो है वो अपने देश को क्लीन और ग्रीन और सस्टेनेबल रखने में भूटान इस्तेमाल करता है। तो हम भी ऐसा कर सकते हैं कि हिल स्टेशन पर अगर आप जा रहे हैं तो आपको एक फ़ी पे करनी पड़ेगी, कंट्रोल्ड ट्रैफिक रहेगा। ऐसा नहीं कि आप कभी भी, चलो हमारा देश है, हम कहीं पर भी आ जा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम उस जगह को डिस्ट्रॉय कर दें। ये अधिकार हमारा नहीं है। इनफैक्ट ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर हमारा देश है तो फिर हम अच्छा बिहेव करें, उसकी रक्षा करें। तो जोशीमठ में जो चीज़ हुई, this should be an wake up call and eye opener होना चाहिए हमारे लिए कि अंधाधुंध टूरिज्म जो है that is not healthy, right. हमें टूरिस्ट डेस्टिनेशंस चाहिए, we need to develop more tourist destinations, लेकिन it should be sustainable. Sustainability के आधार पर ही होना चाहिए, वरना फिर वो नहीं होना चाहिए। Simple is that. Moving on to next topic, ये भी इसी के साथ जुड़ा हुआ है, इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, physical fitness for our spiritual places. बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज अभी मेरे दिमाग में आई, ये प्लान्ड नहीं थी, ट्रस्ट मी। क्या आपको पता है कि जो पाउलो कोएलो है, जिन्होंने द एल्केमिस्ट नाम की एक किताब लिखी है, शाहरुख खान की और दीपिका की, I think Deepika Padukone की फर्स्ट फिल्म थी ओम शांति ओम, और उसमें एक बहुत ही एक फेमस डायलॉग है कि अगर किसी चीज़ को पूरी शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात आपकी मदद करती है। पता है ये लाइन किस किताब की है? ये लाइन द एल्केमिस्ट किताब जो है उसकी लाइन है और इसको लिखा है पाउलो कोएलो ने। पाउलो कोएलो जो है उनकी किताबें पढ़ के चेतन भगत साहब को ये इंस्पिरेशन मिली कि मुझे राइटर बनना है। और पाउलो कोएलो जो हैं इन्होंने एक किताब लिखी है जो किताब मैंने पढ़ी है, इसका नाम है द पिलग्रिमेज.
अगर आपको नॉवेल्स पढ़ने का शौक है, मुझे इतना कोई ख़ास नॉवेल्स का शौक नहीं है, मेरे जीवन में मैंने कुछ ही नॉवेल्स पढ़ी हैं, लेकिन ये पिलग्रिमेज नॉवेल जो है ये बहुत ही खूबसूरत नॉवेल है, इतनी अच्छी नॉवेल है और इसमें क्या स्टोरी है। पिलग्रिमेज यानी कि एक यात्रा, जो एक धार्मिक यात्रा होती है उसको अंग्रेजी में पिलग्रिमेज कहा जाता है। तो यहाँ पर एक व्यक्ति है पाउलो कोएलो जो हैं, तो वो जाते हैं स्पेन में और पूरी उनकी जो यात्रा है वो स्पेन में होती है। तो एक गाइड होता है, तो उनको वो मिलते हैं, फिर वो गाइड और ये जो है वो कार में नहीं, मोटरसाइकिल में नहीं, वो चल के उनको वो रास्ता जो है वो तय करना होता है। तो बीच में बहुत सारी चीज़ें आती है, जंगल वंगल और पहाड़ों का एरिया, ये वो एक्सेट्रा, नदियाँ होती हैं और बहुत ही खूबसूरत कहानी है। अब जब मैंने ये आ, किताब में पढ़ रहा था तो उस टाइम पर मेरे दिमाग में एक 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 चीज़ जो है वो मेरे दिमाग में एक प्रश्न उठा। प्रश्न ये था कि हम देखते हैं कि बहुत सारे हमारे देश में बहुत सारी ऐसी जो मन्नत होती है, लोग जो है ना वो मन्नत रखते हैं कि अगर let's say कि अगर आ, कोई कपल है जिन जिनको कोई बेटा या फिर बेटी या फिर उनको बच्चा नहीं हो रहा है, तो फिर वो एक मन्नत रखते हैं। और ऐसी जगह है हमारे देश में और अलग अलग जगहों पर अलग अलग रीजन्स में ऐसे कोई ना कोई मंदिर होते ही हैं, राइट, जहाँ पर मंदिर, मस्जिद एक्सेट्रा, मंदिर या फिर दरगाह होती है, तो ऐसी मन्नत रखी जाती है कि अगर हमारे घर पे हम हम माता पिता बन गए, राइट, अगर हमारे घर में गर्ल चाइल्ड या फिर बॉय चाइल्ड पैदा हो गया तो फिर हम चलकर आपके दर्शन करने के लिए आएंगे, राइट। तो वो एक पूरी एक means you know what I am talking about, right, कि कुछ जगहों पर ऐसे लोग ऐसा ऐसी आस्था होती है, ऐसी लोगों की श्रद्धा होती है। तो जो पिलग्रिमेज होती है, मेरे दिमाग में यही प्रश्न आया जब मैंने किताब पढ़ी कि नहीं, ये बात सही है कि कुछ जगहों पर हम चलकर जाते हैं और एक्चुअली अगर हम थोड़े भी ऑब्जर्वेंट हैं, थोड़ा अगर हम अंदर झांकने की हमारी वो एक आदत है या फिर लाइफस्टाइल है कि हम हमारे विचारों पर ध्यान देते हैं, तो फिर पता चलता है कि नहीं यार, कुछ जगह ऐसी होती हैं जहां पर आप जाते हैं ना तो वहां पर पहुंच पहुंचने का तो एक इम्पोर्टेंस है, लेकिन उससे पहले की जो पूरी यात्रा है तो it gives you an opportunity कि आप अंदर झांकिए और देखिए, आपको बहुत सारी क्लैरिटी जो है वो मिलेगी। मीन्स ये चीज़ें जो हैं वो मैं शब्दों में नहीं कह सकता, अगर आपने ऐसा अनुभव किया है तो you would be connected with me, आपको पता चल गया होगा कि एग्जैक्टली मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूं।
तो पिलग्रिमेज जो होती है, a pilgrimage is literally a spiritual journey made to a sacral place. एक ऐसी पवित्र जगह जो है वहां पर चलकर जाना, जनरली चलकर ही जाना होता है। तो वहां पर आप चलते चलते जाएंगे, पहाड़ आएंगे, वहां पर जाएंगे, you know ये पूरी जो जर्नी है आपकी, और हर धर्म में है। आप जो हज की यात्रा पर जाते हैं लोग, उनको भी पूछिएगा, यू विल फाइंड कि उनकी जो यात्रा है कोई एक डेस्टिनेशन नहीं, बहुत सारी ऐसी जगहों पर जाकर, आजकल बस की सुविधा है, ये सारी चीज़ें हो चुकी है, वरना पहले तो लोग चलकर ही जाते थे। तो जब ये स्पिरिचुअल ये पिलग्रिमेज पर हम जाते हैं ना, तो ये पिलग्रिमेज जो है वो हमें ये एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। जोशी मठ जो है ये आदि शंकराचार्य जी के द्वारा स्थापित की गई एक ऐसी जगह है, एक ऐसा पीठ है। और क्योंकि अब हमें पता है जोशी मठ में कितना ट्रैफिक और क्या-क्या चीज़ें हुई एक्सेट्रा, अब ये मीन्स इसकी बेसिक्स तो हमने डिस्कस कर ली है। तो this is again a wake up call कि हमारी जो ये रिलीजियस टूरिज्म वाली डेस्टिनेशंस हैं, पिलग्रिमेज वाली चीज़ें जगहें हैं, या फिर जो फन के लिए हम जगह जिन जगहों पर जाते हैं, तो हमें और अंदर झांक कर देखने की ज़रूरत है कि हमने इन जगहों का क्या किया है, राइट। ये जगहों को हम ऐसे ही एक्सप्लॉइट होने नहीं दे सकते। यहाँ पर अगर हमें करना पड़े तो हमें यहाँ पर लिमिटेड नंबर्स को ही अलाउ करना चाहिए कि फिर धर्म के साथ जुड़ी हुई जगह है, आस्था के साथ जुड़ी हुई जगह है, तो आप कभी भी कहाँ कभी भी वहाँ पर चले जाइए, वहाँ पर जाकर आप कुछ भी करें, राइट। तो ऐसा अलाउ नहीं होना चाहिए। ऐसी अनलिमिटेड अथॉरिटी या फिर एक्सेस जो है, it's destructive for our natural places. तो ये था एक दूसरा आर्टिकल जो इससे पहले का आर्टिकल था उसके साथ जुड़ा हुआ था। And that's basically everything in today's discussion. Dear friends, if this lecture has inspired you then please pass it to someone you want to inspire. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.